Assalamu alaikum dear students, hope so you will be fine. In this video we will discuss punctuation marks part number two. Ji seven number पे जो हमारे पास पंक्चुएशन मार्क्स हैं हम डिस्कस कर रहे हैं वो है inverted कॉमास। किसी शख्स के बिला वास्ता बयान या कलाम को महफूज करने के लिए हम inverted कॉमास को यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल में हमारे पास है he said I am not guilty, they shouted run fast. अब he said उसने कहा I am not guilty, I am not guilty, इसको हमने inverted कॉमास के अंदर लिखना है। दे शाउटेड वो चलाया, रन फास्ट तेज़ भागो। अब रन फास्ट को भी हमने inverted कॉमास में लिखना है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू हमारे पास है किसी नज़म, किताब या अनवान का हवाला देने के लिए उल्टे कॉमा इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि हमारे पास एग्जांपल में है कशफ अल महजूब बाय हज़रत दाता गंज बख्श is one of the best on Islamic philosophical guidance. अब कशफ अल महजूब को वो हमने उल्टे कॉमा के अंदर लिखना है, ठीक है। कशफ अल महजूब बाय हज़रत दाता गंज बख्श is one of the best on Islamic philosophical guidance. ये थे हमारे पास inverted कॉमा कि किसी शख्स के कलाम को महफूज करने के लिए किसी नज़म, किताब या अनवान का हवाला देने के लिए हम inverted कॉमास को यूज़ करते हैं। जी एट नंबर पे हमारे पास जो है पंक्चुएशन मार्क्स वो हमारे पास है डैश। डैश का इस्तेमाल फ़िक्रे में अचानक तब्दीली के लिए किया जाता है। जैसे कि एग्जांपल हमारे पास है it was a day Monday when the sun of mercy rose. It was a day, ठीक है। अब उसके बाद हमने फ़ौरन डैश को यूज़ किया है, फिर मंडे के बाद फिर हमने डैश को यूज़ किया है when the sun of mercy rose. Second example हमारे पास है he wanted to become a lawyer, वो लॉयर बनना चाहता है। उसके बाद हमने डैश को यूज़ किया but his sudden death did not give him permission, लेकिन उसकी अचानक मौत ने उसे इस बात की इजाज़त ना दी। सेकंड नंबर पे हमारे पास है गुज़श्ता बयान शुदा बातों को इकट्ठा करने के लिए भी हम डैश को यूज़ करते हैं। जिसके एग्जांपल्स हमारे पास है रिच एंड पुअर, उसके बाद आ, हमने यूज़ किया है, ठीक है। High and low, old and young, इसमें नहीं हमने डैश को यूज़ करना। Rich and poor, high and low, old and young के के बाद हमने डैश को यूज़ करना है। All out of to to prostrate before Allah. Ji next nine number पे हमारे पास है apostrophe. किसी मलकियत को ज़ाहिर करने के लिए हम apostrophe का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल हमारे पास है Aslam pen is here, this is Allah earth. Aslam's pen is here, this is Allah's earth. हर्फ को हदफ करने के लिए twelve of o'clock, twelve of clock, twelve o'clock, ठीक है। इसमें हमने apostrophe को यूज़ किया है। ट्वेल्व ओ के बाद हमने apostrophe को यूज़ किया, फिर हमने क्लॉक लिखा है। हिंसों और हर्फों की जमा के लिए भी हम apostrophe को यूज़ करते हैं। This batsman scores ones and seconds, अब वन और सेकंड के बाद भी हमने apostrophe को यूज़ किया है। Three B S and four C S are there in this phrase. अब बी के बाद हमने apostrophe को यूज़ किया और सी के बाद भी हमने apostrophe को यूज़ किया है।
Apostrophe का यूज़ के करने के बाद जो हम एस या एस लगाते हैं उसका मतलब का, की, के वगैरह, ठीक है। अब असलम पेन, इसमें हमने असलम का पेन apostrophe को यूज़ किया है, ठीक है। ये थी हमारे पास apostrophe. टेंथ नंबर पे जो हमारे पास पंक्चुएशन मार्क्स है वो है hyphen. ये डैश से छोटा वक्फा ज़ाहिर करने के लिए हम hyphen को यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल हमारे पास है, या फिर किसी मुरक्कब लफ्ज़ के दरमियान या फिर छोटे वक्फे को ज़ाहिर करने के लिए हम hyphen का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल हमारे पास है स्टेप मदर। अब स्टेप के बाद हमने hyphen को यूज़ किया है, उसके बाद मदर, फिर brother in law, brother in law, brother के बाद हमने hyphen को यूज़ किया है, ठीक है। इन लॉ, इनमें हमने hyphen को यूज़ किया है। His step father is kind to him. अब स्टेप फादर इनके सेंटर में हमने hyphen को यूज़ किया है। This is my brother in law, brother in law के दरमियान भी हमने hyphen को यूज़ किया है, ठीक है। आज ये था हमारे आज के पंक्चुएशन मार्क्स, जिसमें हमने inverted commas, dash, apostrophe और hyphen को डिस्कस किया। होप सो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।